हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। t20 world cup 2024 अपने आखिरी चरण में है। semifianl का पहला मुकाबला खेला जा चुका है, जो कि साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान के बीच खेला गया। इस मुकाबले में साउथ अफ्रीका ने जीत करके फाइनल के लिए प्रवेश कर लिया है। अब semifianl का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा, जो कि आज रात आठ बजे से खेला जाएगा। यह मुकाबला भारत और इंग्लैंड के बीच में खेला जाएगा। वेन्यू के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि यह मुकाबला प्रोविडेंस स्टेडियम में खेला जाएगा। दोस्तों, semifianl एक से पहला फाइनलिस्ट मिल गया है साउथ अफ्रीका की शक्ल में। ये जो दूसरा semifianl मुकाबला है, जो कि भारत और इंग्लैंड के बीच में खेला जा रहा है, इससे निर्धारित होगा कि कौन सी वह दूसरी टीम होगी जो कि फाइनल खेलेगी, यानी कि फाइनल में साउथ अफ्रीका का भिड़ंत इंडिया से होगा या इंग्लैंड से। खैर दोस्तों, इससे पहले हम आपको बता दें कि इन दोनों ही टीमों ने इससे पहले साल 2022 में t20 world cup semifinal में भिड़ी थी। इत्तेफाक से वह भी semifianl था t20 world cup का, लेकिन 2022 के t20 world cup semifinal में जो कि इंग्लैंड के खिलाफ ही खेला गया था, इस मुकाबले में भारतीय टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में भारतीय टीम चाहेगी कि उसका बदला ले और इंग्लैंड को हरा करके फाइनल में प्रवेश कर ले। खैर 2022 के t20 world cup में जब दोनों टीमों ने आपस में भिड़ा था, उस मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें, उस मुकाबले में इंग्लैंड ने टॉस जीता था और टॉस जीतकर सबसे पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था। यानी कि भारतीय टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवरों में महज एक सौ अड़सठ रन बना पाई थी 6 विकेट के नुकसान पर। इसके जवाब में बिना विकेट गंवाए 16 ओवर में ही इंग्लैंड की टीम ने मैच जीत लिया था और 170 रन बनाया था। इस मुकाबले में दो बड़े नाम यानी कि जॉस बटलर और एलेक्स हेल्स रहे थे। जॉस बटलर ने 80 रन की पारी खेली थी, एलेक्स हेल्स ने 86 रन की पारी खेली थी। हम इन नामों को बता रहे हैं क्योंकि जब आप टीम बनाएं तो ऐसे खिलाड़ियों को जरूर शामिल करें जिनका रिकॉर्ड्स भारतीय टीम के खिलाफ अच्छा रहा है। आगे हम आपको बाकी सारे रिकॉर्ड्स के बारे में भी बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं PITCH REPORT के बारे में। चूंकि गुयाना का जो पिच है वह हमेशा से स्पिन फ्रेंडली रहा है और यह मुकाबला प्रोविडेंस स्टेडियम गुयाना में ही खेला जाएगा। ऐसे में आप, आपको एक एडवांटेज जो है सो भारतीय क्रिकेट टीम पर मिलता हुआ दिखाई दे सकता है, इस लिहाज से कि भारतीय क्रिकेट टीम का स्पिन डिपार्टमेंट काफी स्ट्रांग है डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड के कंपेरिजन में। तो यहाँ पे आपको एक क्लियर कट एडवांटेज, चूंकि स्पिन फ्रेंडली पिच रहने वाला है, तो आपको एक क्लियर कट एडवांटेज जो है सो भारतीय टीम को मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। और चूंकि स्पिन फ्रेंडली है तो आप जब टीम में खिलाड़ियों को शामिल करें तो गेंदबाजों में ज्यादा स्पिनर को रखने की कोशिश करें। प्रोविडेंस स्टेडियम के PITCH REPORT के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि यहाँ अभी तक चौंतीस मुकाबले खेले जा चुके हैं, जहां बैटिंग फर्स्ट करते हुए सोलह मुकाबले जीते गए, बैटिंग सेकंड करते हुए चौदह मुकाबले। हाईएस्ट टोटल इस स्टेडियम का एक सौ पंचानवे रन का है पांच विकेट के नुकसान पर। वहीं लोवेस्ट टोटल उनचालीस रन का है दस विकेट के नुकसान पर। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ सत्ताईस रन का है, वहीं एवरेज सेकेंड इनिंग स्कोर जो निकल के आता है वो पंचानवे रन का है। यानी कि आपको यहाँ बड़ा हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को नहीं मिल सकता है। इसके अलावा हाईएस्ट रन चेज जो है सो इस स्टेडियम पर किया गया है वह एक सौ रन है पांच विकेट के नुकसान पर। रिकॉर्ड्स को जानने से पहले चलिए दोनों टीमों की एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में जान लेते हैं। शुरुआत इंग्लैंड से ही करते हैं। इंग्लैंड में आपको बल्लेबाजों में जॉस बटलर जो कि कप्तान भी हैं और फिल सॉल्ट दिखाई दे सकते हैं। अभी जॉस बटलर और फिल सॉल्ट इंग्लैंड की टीम से बहुत अच्छी पारी खेल रहे हैं, अच्छा रन बनाते हुए देखे जा रहे हैं। इसके अलावा आपको जॉनी बेयरस्टो, हैरी ब्रूक दिखाई दे सकते हैं। वहीं ऑलराउंडरों में आपको मोइन अली और सैम करन, लियम लिविंगस्टन जो है सो दिखाई दे सकते हैं। गेंदबाजों में आप उम्मीद कर सकते हैं क्रिस जॉर्डन, आदिल रशीद को आप अपनी टीम में जरूर से जरूर शामिल करें। जिस तरह से पीछे आदिल रशीद आपको अच्छा जो है सो करता हुआ दिखाई दे सकते हैं। इसके अलावा जोफ्रा आर्चर और मार्क वुड जो है सो इस टीम में शामिल रह सकते हैं। बात अगर इंडिया की एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में बात कर ली जाए तो आपको यहाँ बल्लेबाजों में virat kohli और कप्तान rohit sharma दिखाई दे सकते हैं ओपन करते हुए। इसके अलावा wicket keeper Rishabh Pant, Surya Kumar Yadav, allrounders में आप देख सकते हैं hardik pandya, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल को। वहीं गेंदबाजों में आप उम्मीद कर सकते हैं कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह को। अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको सबसे पहले बता दें कि अभी तक इन दोनों टीमों के बीच तेईस बार टी ट्वेंटी के मुकाबले हो चुके हैं और बड़ा बैलेंस देखने को मिला है। एक और जहां इंडिया ने ग्यारह मुकाबले जीते हैं, वहीं इंग्लैंड ने भी ग्यारह मुकाबले जीते हैं। हाईएस्ट टोटल इंडिया का इंग्लैंड के खिलाफ दो सौ चौबीस रन का रहा है, वहीं इंग्लैंड का इंडिया के खिलाफ दो सौ पंद्रह रन का रहा है। लोवेस्ट टोटल इंडिया का इंग्लैंड के खिलाफ एक सौ बीस रन रहा है, वहीं इंग्लैंड का इंडिया के खिलाफ अस्सी रन। अगर सबसे ज्यादा रन स्कोरर के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि भारत की तरफ से इंग्लैंड के खिलाफ virat kohli ने सबसे ज्यादा रन छह सौ उनचालीस रन बनाए हैं। वहीं इंग्लैंड की तरफ से इंडिया के खिलाफ सबसे ज्यादा रन टी ट्वेंटी के फॉर्मेट की हम बात कर रहे हैं, जॉस बटलर ने बनाए हैं चार सौ पचहत्तर रन। इसके अलावा भारत की तरफ से इंग्लैंड के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट चटकाए हैं यूजी चहल ने, जो कि सोलह विकेट चटकाए हैं। इसके अलावा इंग्लैंड की तरफ से भारत के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट चटकाया है क्रिस जॉर्डन ने, जो कि इक्कीस विकेट चटकाए हैं। तो दोस्तों ये तो रही overall head to head records के बारे में। लेकिन t20worldcup में जब दोनों टीमों ने एक दूसरे के खिलाफ भिड़ा है तब का क्या रिकॉर्ड्स है, अगर इसके बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि t20worldcup में अब तक दोनों टीमों ने एक दूसरे के खिलाफ चार बार मुकाबले खेले हैं। यहाँ भी आपको बैलेंस काफी देखने को मिलेगा। दो मुकाबले भारत ने जीते हैं और दो मुकाबले इंग्लैंड ने। इसके अलावा t20worldcup में हाईएस्ट स्कोर इंग्लैंड का भारत के खिलाफ दो सौ रन रहा है, वहीं भारत का इंग्लैंड के खिलाफ दो सौ अठारह रन। लोवेस्ट स्कोर इंग्लैंड का भारत के खिलाफ अस्सी रन रहा है, वहीं भारत का इंग्लैंड के खिलाफ डेढ़ सौ रन। यहाँ आपको ईयर वाइज भी बता देते हैं कि साल दो हज़ार सात t20worldcup में पहली बार t20worldcup में दोनों टीमों ने भिड़ा था, जहां भारत ने जीता था अठारह रन से। फिर t20worldcup 2009 में दोनों टीमों की भिड़ंत हुई थी, जहां इंग्लैंड की जीत हुई थी तीन रन से। फिर दो हज़ार बारह में दोनों टीमों की भिड़ंत t20worldcup में हुई थी, जहां इंडिया ने जीता था नब्बे रन से। इसके बाद दो हज़ार बाईस t20worldcup में दोनों की भिड़ंत हुई थी, जहां इंग्लैंड ने जीता था दस विकेट से। दोस्तों अगर पैटर्न पर आप भी बिलीव करते हैं तो यहाँ पे हम आपको एक पैटर्न बता दें कि दो हज़ार सात में इंडिया ने जीता था, फिर इंग्लैंड की जीत हुई थी, फिर इंडिया ने जीता था, फिर इंग्लैंड की जीत हुई थी। इस पैटर्न के हिसाब से अगर ये पैटर्न फॉलो होता है तो एक बार फिर से आपको भारत जीतता हुआ दिखाई दे सकता है। चलिए अब वीडियो समाप्त करने से पहले एक फैंटेसी टिप्स को देख लेते हैं कि क्या हो सकती है एक प्रोबेबल फैंटेसी इलेवन। आप यहाँ विकेट कीपर के तौर पर ऋषभ पंत और फिल सॉल्ट को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपके बल्लेबाजों में rohit sharma, सूर्य कुमार यादव, जॉस बटलर और हैरी ब्रुक हो सकते हैं। वहीं ऑलराउंडर्स में आप hardik pandya और अक्षर पटेल को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। अगेन यहाँ गेंदबाजों में आप कुलदीप यादव, जोफ्रा आर्चर, अगर जोफ्रा आर्चर को न ले तो आप अपने टीम में इंग्लैंड की तरफ से आदिल रशीद को शामिल कर सकते हैं। एक और नाम जसप्रीत बुमराह का है। कप्तान में आप rohit sharma या फिल सॉल्ट को देख सकते हैं, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ी काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं वाइस कैप्टन के तौर पर आप जसप्रीत बुमराह या फिर आदिल रशीद को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। धन्यवाद।